अब केशव का माथा ठनका, उसे कुछ कुछ समझ आ रहा था। बदहवासी में छेनी हाथ से छूटकर नीचे गिरी और जल्दी से उठकर खड़ा हो गया। अरे, कहीं ये बादशाह अकबर तो नहीं? यह ख्याल आते ही उसने झुककर सलाम किया और खरगोश की सी कातर नज़रों से अकबर को देखने लगा। अकबर को पहरेदार की यह दखलंदाजी भली न लगी। उसने खींचकर पहरेदार को वहाँ से जाने का इशारा करते हुए कहा, ठीक है सिपाही, कुछ देर के लिए हमें अकेला छोड़ दो। पहरेदार तो चले गया, मगर केशव असमंजस में था कि उसे क्या करना चाहिए, वापस अपना नक्काशी का काम शुरू करे या बादशाह के हुक्म के इंतज़ार में खड़ा रहे। दिल तो अभी भी धक धक कर रहा था, पर अब वह डरा हुआ नहीं था क्योंकि अकबर प्यार से देखते हुए मुस्कुरा रहे थे। केशव को अब थोड़ा शक हुआ कि और उसे कुछ कुछ समझ में आने लगा और डर के मारे उसके हाथ से छेनी जो है हाथ छूटकर नीचे गिर गई और वो जल्दी से खड़ा हुआ, कहीं ये बादशाह अकबर तो नहीं। यह ख्याल आते ही उसने झुककर सलाम किया और मासूम सी नज़रों से अकबर को देखने लगा। अकबर को पहरेदार की ये दखल अंदाजी अच्छी नहीं लगी। उसने पहरेदार को यहाँ से जाने के लिए कहा कि हमें कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दो। पहरेदार तो चले गया, पर केशव अभी भी असमंजस में था, उसको समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वह वापस अपनी नक्काशी का काम शुरू करे या बादशाह के हुक्म का इंतज़ार करता रहे। दिल तो अभी भी उसका धक धक कर रहा था, पर उसने देखा कि अकबर उसको प्यार से देख रहे हैं तो उसका डर जो था वो कम हुआ।